हलो नमस्ते सर क्या शुब नाम आपका? सबाब मत बोल रहा हैं सर नवयूगा इंजिनिरिंग कमपनी लिमिटेट से सर देखें मैं मैं मेरा टेलिफोन जो है उसे स्पिकर पे रखा है ताकि मेरे साथ जो लोग बैटे हैं वे भी आपकी बाते सुनना चाहेंगे सबसे पहले तो मैं सभी आपके और आपके सभी साथियों को बढ़ाई देता हूँ एक सुखरूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाए और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है मैं शब्दों में वरणन भी नहीं कर सकता हूँ कि वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो साथ मन को इतनी कैसे समाल पाते कहना कठीन था तिकि ये केजारनाद बाबा की बद्रिनाद बगवान की उक्रुपा रही कि हम सब स्वपकुशल आप लोग आए हैं और 16-17 दिन समय कम नहीं होता है आप लोग ने बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई और एक दुश्रे का होसला बनाए रखा ये सबसी बड़ी बात है क्योंकि ऐसे समय येने रेलवे के डिब्वे में भी साथ साथ चलते हैं तो कभी तो तू तू में में हो जाती है लेकिन उसके बावजुद भी आपने इंसारा धैर्य रखा मैं लगातार जानकरिया लेते रहता था मुख्यमंत्री जी से भी लगातार संपर में रहता था मेरे पी-मों के वेफसर वहां करके बैठे थे तो जानकरिया रहती थी लेकिन चिंता तो कम होती नहीं है जानकरियों से तो समादान तो होता नहीं है लेकिन मैं सच मुझ में आपके माध्यम से वहाँ जितने भी हमारे स्रमिक साथी निकल करके आए है सबको और उनके परिवार का पुन्य भी काम आया है ताकि इस संकर की गड़ी से बाहर निकल करके आए है आप कुछ करना चाहेंगे जी सर मैं कुछ करना चाहूंगा सर महां बताईए मैं का रहा हूं कि सर हम लोग आज का दिन लेके सर होरी है या कुछ घबराहठ हो रहा है और सब पॉल्ठा ़े सर किन अनयम बातक्य है हम लोग सब भाई पधकी सर कुसेकों भी कुछ हो तो हम लोग एक सात रते थे कुछू के प्रोब्लोम होने सो कोई दिक्कत नहीं था खाना आता था खाना भी सब मिल जुल के बाट के सब एक जगह जगह भी खाते थे, समें भी आजमी थे, सबकों मैं बोलता था कि चलो एक बार, तहल टे हैं, मतलब टनल का जो हमारा लेंथ है, सर, सबसे शुक्रिया अदा करेंगे सर अधुतरा खंड सरकार की सर जिसने हमारे साथ एतना अच्छा व्यवार किया सर और हमारे मान्य मुख्र मंत्री llegar हमने भिक्न अम्रान हम से वर संह उन्हों के बहुत बहुत कुरें दिन से और धिला नमे ऑलोग और पक्रस। वहां रहे और वे भी बिलकुल discipline जैसे उनकी जो soldier वाली ट्रेनिंग है ने वो पूरी ट्रेनिंग इस बार उन्होंने दिखाई जी सर लेकिन मैंने मैंने सुना कि आप में तो कोई योगा भी जानता था योगा वगरी भी करते थे आपके साथ और कौन है जो बात करेंगे देखो गबर सिंग मैं तुम्हे तो विशेर सुर्थे बढ़ाई देता हूँ क्योंकि मुझे डेली रिपोर्ट हमारे मुकमंदी जी बताते थे कि आप दोनोंने जो लिडर्शिप दी और जो टीम स्पिरिट दिखाया मुझे तो लगता है शायद कभी किसी उनिवर्सिटी को एक केस्ट्रेडिक ताहर करना पड़ेगा कि गबर सिंग नेगी गाउं का वेक्ति उसमें वो कौन सी लिडर्शिप क्वालिटी है कि इसे संकट के समय में भी पूरी टीम को समाला और आप तो लोकल होने के कारण आप बहुत आसानी से चीज़े समझा भी पा रहे थे तो मैं आपके तरब से सुनना चाहूंगा कबर बहुत बहुत धन्यवाद सर थैंकिश आप लोगों का सार आप लोगों का आशी बात सा सर आप लोगों ने हमारा हुसला बड़ाय सर कंपनी की तरफ दिल लगे रहे हमारी स्टेट गवर्मन्ट भी हमारी अंट्र बड़ाबर हमारे हुसला पढ़ागे रखा सर वह तक पर दे नाट एक क्या सर दिन दाप लोगों ने मिनद की सर और हमारा हाल चाह ले रहे रहे इसने से हमारा मुद्ब आप जैसे हमारे देश के परदानमंद दिने सर आप जो है जब बहार थे हमारे देश के अधर कंड़ी से आप लोग खीच के आद इंसान को बचा किला सकते हैं तो हम तो सर अपने घर में थे इसलिए हमें कोई दिक्कत निए सर यहां पर हमारे भगव लेकिन मैं सबसे एक और बात भी कहना चाहूंगा आपको शायज अंदर अंदाज नहीं होगा आपके परिवार के सब लोग बहुत दुखी थे पुरा देश 140 करोड देश के लोगों को चिंता थी और सुबह साम जो भी मिलता था तो मुझे यही पूता था कि मोदी जी क्या खबर है यह कब निकलेंगे क्या होगा सामन्य नागरिक भी मिले से ही सवाल पहले पूछता था और लेकिन मैंने देखा कि आपके सब परिवार जनों ने सामान्य उपसे मैंने देखा है कि जब भी ऐसे संकर राता है तो परिवार के लोग बहुत ही गुशा करते हैं परिवार के लोग बहुत ही और चिंता और बढ़ जाती है तो आपके परिवार के जन भी सचमुच में बधाई के पात्र हैं कि उन्होंने सचमुच में सहीयम बरता और इस सारी प्रोसेस को सहीयोग किया उन्होंने चिंता होना बहुत स्वाबाविक है आशू आजाना दूख होना तो स्वाबाविक है अजा आप ऐसे कोई थे जिसको पहले कभी कोई मुसीबत जेलनी पड़ी हों काम करते करते वैसे अंदर कोई थे जिसके कोई अनुभाव काम में आए हो अपके सब्सक्राइब और यहां पर मेरे बड़े भाइशावाई सर मेरे भाइशा वह भी लगाता है तब से हमारे स्हादों मेरे बहुत होस्वा बुलंद किया सर वह यहां पर उत्रखन प्रूलिस में ऑफिशर्स थे सर उनको हमारे अंदर फोर क्या नहीं सरो बाहर में थे बाहर च बाहर वालों के तो संपर्ग में में लगाता रहा क्योंकि मुझे जानकारी रहती थी और मैं चाहूंगा एक हम मुझे बताया कि आप सभी साथ में बैटे हो कि मेरा पहला आगरता भी वहां सारी एंबुलेंस वैन खड़ी रहे और सब को पहले एक बार हस्पोड़ाइज कि तो इतनी बड़िया है यह लोग इतनी मस्ती से अंदर रहे हैं और इतनी इम्मत है कि फिर मेडिकली तो कोई प्राब्लम ही नहीं है तो मैंने कहा भी ठीक है मैं रात कोई बात कर लेता हूं सबसे अखिलेश कहां से हो जी सर मैं यूक्सी से मिर्जापुर से हूं सर मिर्जापुर से हैं चलिए मैं भी उपी वाला हूं जी सर अच्छा बताईए अखिलेश जी सर आपको क्या कहना है बताईए पूसकर सिंह दामिज सर अब बराबर हाल चाल ले राते थे सरम लोक को हंसलाच चार बुलंद रहता था बाकी अंदर में सर कोई पूरे देश को खुशी है अकले इस पूरे देश को दुनिया में भी क्योंकि मेरी अभी एक G20 समीड थी तो दुनिया के नेता भी उतराखंगी घटना को लेकर के चिंता अपनी व्यक्त करते थे तो सारी दुनिया को चिंता होती है कोईसी भी इसे घटने में तो सारा हिंदुस्तान आपके साथ था और आप लोगों ने लेकिन अंदर आपको दिन रात का तो पता चलता नहीं होगा जब तक वो छेद नहीं हुआ मुझे जब वह पहली बार छेट करकर के चीजे भेजना शुरू किया तो मुझे लगा कि अब हम समाल पाएंगे क्योंकि तब तक मुझे चिंता थी क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जब सुरिय का प्रकास नहीं मिलता है तो स्थिती बिगनना शुरू हो जाती है वही वही सर है ना सरे की सभी टीमों ने सर बहुत अच्छा कार किया सर जितने भी गcture्मेंट से लेके सर आपका उत्र Curry सरकार से सर Fitzmaak परिबार से सर्कार संब के वाले जी सर परिफीन थी बात हुं थीर थी आ क्या कह रहें है फैमिली वाले बोल रहे थे सर अच्छा है जो भी है जो भी हुआ अच्छा हुआ आप मैं से कोई साथी था उसका भाई तो कह रहा था दो तिन दिन पहले कि बस मैं तो यह निकलते उसको घर ले जामगा अब मुझे या काफ करने रही दे रहा है जी सर वो तो है सर मतलब बाई भी है सर वहाँ पर जी सर नमस्कार सर मैं सोनुकुमार साब बोल रहा हूं सर सोनुकुमार जी बताईए कहां से हैं आप मैं सर बिहार से हूं सर कहां से बिहार से बिहार में छपरा जिला से हूं सर चपरा से अच्छा ये बताईए बहुत बहुत धन्यवाद सर यहां के जितने भी लोग है जितने भी यहां पे जितने भी कारेकारता है हमारे कमपनी से लेके जितने NDRF, HDRF जो भी है सर हमें हर वक्त हर समय सहायता प्रदान की गई ऐसे है कि जब हम लोग का मन उबने लगा हम लोग को लगा कि ऐसा कि हम लोग लेकिन फिर भी भाई यह बहुत चिंता का समय था, आप लोगों ने अच्छा आपने आपको समाला, क्योंकि यह बहुत पताने कुछ बुरा हो जाता तो पताने हम को क्या कर सकते थे, यानि अंदर इतनी चिंता होती थी सबको, पूरे देश में चिंता होती थी, लेकिन आप हमने जो हिम्बत बनाई है, वो आने वाले देदों में भी देश के कई नागरीकों को यह प्रेणा देगी को एक संकट के समय, हमने ऐसा क्या करना चाहिए, यह जरा अंदाज तो आएगा सबको. जी सर, हम लोग एक साथ एक परिवार की तरह रहते थे, बाकि हमारे जितने भी सीनियर मेंबर्स थे, कुछ मनरणजन के लिए, कुछ हम लोग के हौसला फजाई किये, बाकि सब लोग हम लोग एक परिवार की तरह सर रहे, एक जूट रहे, एक साथ खाना खाए, हर सुक पुशकर सिंग धामी जो हमारे इस उत्राखंड सरगार के मुख्य मंत्री हैं सर। उनका तहर दिल से हम सब धन्यवाद करते हैं कि इस मुश्किल की घड़ी में सारे उत्राखंड के लोग सारे देश हमारे साथ खड़ाता सर। देखे आपके परिवार के तपस्या भी काम में आई हैं परमात्मा के आशिरवाद भी काम में आये हैं और एक सो चालिस करोर देशवाद की दुवाद भी काम में आई हैं और कुल मिला करके सब इस संकर से निकल करके भार आये हैं तो मेरी आप सब को बहुत सुपकामना हैं मै मैंने मुख्यमंत्री जी को कहा है कि आगे अगर आप घर ना जाना चाहते हैं कोई ववस्ता करनी है तो क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप पहले चाहता था क्योंकि कोई तकलिब नहीं हो लेकिन अब मुझे डॉक्टर ने बताया कि साथ बहुत सभी 41 के 41 लोग तबियत उनके सामना हैं और आपके परिवार को भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई देना और आप लोग स्वस्त रहें और इसी प्रकार एक टीम बना करके हिंमत के साथ आगे हम बढ़ते रहें और आप भी देश के लिए एक पेड़ा बनते रहें यही एक मेरी हमेशा प्रात्ता रहें और कभी मिलने का मुका मिलेगा तो जुरूर याद करूंगा लेकिन मैं तो आज वैसे मुझे आज इतना अब लोग इतने दिनों के बारा इतना समय आपका लेना नहीं चाहिए था लेकिन मैं अपने उमंग को रोक नहीं पाया इसलिए मैं सोचा भले थोड़ी रात चेंदेर हो गई देकिन मैं आपसे बात करूं क्योंकि मैं मेडिकल चेक उप के पहले बात करना नहीं चाहता था और मैं कल तक इंतजार नहीं कर सकता था तो मैंने सूचा बात कर दिया रात को ही बात करना आपके जो नारे हैं ने देश सुनकर के आज बहुत ही प्रभावित हो जाएगा बहुत बहुत सुक्वावड है थैंक यू